अस्सलाम वालेकुम। तो जनाब पिछले व्लॉग में हम लोग Lalamusa में फंस गए थे कुछ देर के लिए, वहाँ पे सियासी जलसे हो रहे थे जीटी रोड पर। तो अब हम निकले हैं Lalamusa से Kharian की तरफ, रवां दवां हैं। तो Khariancantt अच्छा इलाका है जी, बहुत खूबसूरत इलाका है। इसे कहते हैं कि भूत बंगलों का शहर है ये, क्योंकि ज़्यादातर यहाँ के लोग इंग्लैंड में रहते हैं, वो अपने यहाँ पर अपने आबाओ अजदाद की ज़मीनों पर बंगले बनाते हैं और उन बंगलों में सिर्फ चौकीदार रहते हैं। तो ये इस तरह भूत बंगलों का शहर कहलाता है। तो कल हम बात कर रहे थे सियासत पर अपनी, तो उसे कंटिन्यू करते हैं। मोहतरमा मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने एक पीटीआई का बंदा तोड़ लिया है और अपनी एक तस्वीर भी उन्होंने अपलोड की इंटरनेट पर, जिसमें वो बड़े फ़ख्रिया अंदाज से बता रही हैं कि ये हमने किया है। बदकिस्मती से इस मुल्क में अखलाकी अक़दार का दिवाली दिवालिया हो चुका है, ख़त्म हो चुके हैं, ईमानदारी ख़त्म हो चुकी है। होना तो नहीं चाहिए था कि इतनी अपने आप को इतना बड़ा लीडर कहने वाली इस तरह किसी पार्टी के बंदे को तोड़कर और पाकिस्तानियों के खून को गरमा रही हो, तपा रही हो, तो ये गलत है। क्योंकि साहब ने उन साहब ने जो वोट लिया है वो तो इन्हीं के ख़िलाफ़ लिया है ना, कि वो एंटी नवाज शरीफ वोट था, वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट वोट था, वो पीडीएम के अगेंस्ट वोट था। तो आप फिर उसी वोट को अपने अपनी हामी कर रहे हो, तो ये गलत है। वो साहब भी कहते हैं कि जी मैंने हल्के के लोगों का काम करना है। तो भाई हल्के के लोगों का काम करना है तो जब आप इस तरफ जा रहे हैं तो हल्के के लोगों से आपने पूछा है? आपके घर के बाहर मुज़ाहरा कर रहे हैं लोग, आपके नहीं करना चाहिए। मुझे आपकी मजबूरियों का नहीं पता, क्योंकि जब कोई इन जैसे सियासतदानों के दरमियान कोई घेरा तंग होता है ना, तो बड़ी बड़ी मुश्किलात हो जाती हैं लोगों के लिए, बड़ा बड़ा प्रॉब्लम होता है। क्योंकि मैं नहीं समझता कि जी कोई हर एक में इतनी ताकत होती है कि वो इनकी इन बदमाशियों को बर्दाश्त कर सके, इनके जुल्मों को बर्दाश्त कर सके। तो जब तक सही हक़ाइक़ सामने नहीं आते, मैं उन साहब पे जो है यही कहूँगा कि पता नहीं कौन सी वीडियोस दिखाकर उन्हें मजबूर किया गया हो। अभी नाना दादा तो होंगे वो, तो उनको अखलाकी तौर पर उन्हें अपनी तरफ किया है या पैसे देकर किया है, तो इसका मुझे अंदाज़ा नहीं है। तो जनाब अब हम ये Kharian के बाज़ार से गुज़र रहे हैं, तो देखेंगे Khariancantt है ये, तो इसके बाज़ार से गुजर रहे हैं। बड़ा खूबसूरत इलाका है ये, यहाँ पर गुज़र भी रहे हैं। तो ये तो मैं बाद में रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, वॉइस ओवर कर रहा हूँ बाद में। तो बजाय इसके कि मैं इनके मुतालिक बात करूँ कि दिल जला हुआ है कि यार ये पाकिस्तान में क्या हो रहा है। जो पॉपुलर वोट हो, पॉपुलर पार्टी हो, उसी को ही हुकूमत बनाने का हक़ हासिल होना चाहिए। हमारे चीफ जस्टिस साहब ने ऐसा फ़ैसला दे दिया कि अब हॉर्स ट्रेडिंग का बाज़ार गर्म रहेगा। अदालतें तो मुआशरे में बेहतरी के लिए होती हैं, लेकिन यहाँ पर ये इन्होंने अबतरी पैदा कर दी है और इस तरह फ़ैसला दिया कि जैसे तमाम पार्टियों के जो जो इंटरनल इलेक्शंस होते हैं वो बड़े शफाफ किस्म के होते हैं, और भाई वो इसी तरह होते हैं, एक पेपर भेज दिया जाता है और उसी को मान लिया जाता है। या तो इस तरह होता तो हम कहते हैं कि जी नहीं, पीपल्स पार्टी ने बड़े ज़बरदस्त इलेक्शन करवाए थे इंटरनल, और जो है मुस्लिम लीग ने भी करवाए थे, तो पी टी आई को जो है क्या को भी करवाना चाहिए था। तो इंटरनल इलेक्शंस की बुनियाद पर आपने उसको किया, और ये जो धांधली हो रही है इसके ऊपर आप खामोश बैठे हैं, इसके ऊपर आप सुम्मुन बुकमुन बन गए हैं जी। तो ये हम पहुंच गए जनाब Pubbinationalpark की तरफ। बड़ा खूबसूरत पार्क है ये। Punjab में तीन पार्क हैं जो नेशनल पार्क हैं, एक छांगा मांगा है और एक पब्बी है और एक लैया है, तो तीन पार्क हैं। तो इन पार्कों की बड़ी अहमियत होती है जी। ये आपके माहौलियात को बेहतर रखते हैं। यहाँ पर जो प्लांट्स होते हैं उनकी हिफाजत होती है, जो यहाँ पर जानवर होते हैं, जंगली हयात होती है, उसकी हिफाजत होती है। बड़ा खूबसूरत रास्ता है, बड़ा अच्छा लगता है ये, कुछ वक्त के लिए ये आता है यहाँ पर। तो हम बात कर रहे थे कि अखलाकी अक़दार की, तो वो तो ख़त्म कर दी काज़ी फ़ाइज़ साहब ने। पता नहीं किस किस अज़ाब में मुब्तला थे या किस तरह का प्रेशर था उन पर जो इस तरह का घटिया फ़ैसला दिया। वैसे ही इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान की फ़ौज वैसे ही उसके अगेंस्ट थी, तो आज अदालतें भी अगेंस्ट हो गई, अदालतें भी नंगी हो गई, वो भी नंगे हो गए, वो भी। इस तरह की चीज़ें चलती रहती हैं। अवाम जानती है, सब कुछ जानती है। इसी वजह से अवाम ने गुस्से में आकर ये सारे वोट दिए हैं। इमरान खान का कोई दौर इतना अच्छा दौर नहीं था, लेकिन अवाम को गुस्सा आया कि भाई आप हमारे पॉलिटिकल लीडर्स के अगेंस्ट कैसे जा सकते हो, आप अपना काम करो, आपको क्या ज़रूरत है इन मामलात में पड़ने की।
तो ये हमेशा से पढ़ते रहते हैं। नवाज़ शरीफ साहब ने भी देखा कि जी पहले निन्यानवे में इनको निकाला गया, फिर दो हज़ार सो दो हज़ार सोलह में इनको निकाला गया, लेकिन ये भी नहीं मानते, अब उन्हीं के कंधे पर चढ़कर आ रहे हैं। अब मैं बताऊँ ना इनका काम क्या होगा। जितने भी जितने भी हमारे अवामी इदारे हैं उनके ऊपर ये ब्रिगेडियर्स को लाकर बिठा देंगे, उन रिटायर्ड ब्रिगेडियर्स को जॉब देंगे और अवाम का सत्यानाश करेंगे। वो ना वो अच्छे एडमिनिस्ट्रेशन और के होते हैं कि वो जंग वो तो फ़ौजी से जो है किस तरह मईशत की तरफ आ सकते हैं, किस तरह इदारों को बेहतरी कर, बेहतर करने की तरफ आ सकते हैं। किसी ये नादरा में बिठा देंगे उनको, कहीं और बिठा देंगे, इस तरह करेंगे। यार अवाम के लोगों का भी हक़ बनता है कि वो भी इन इदारों के सरबराह बने। या तो दो बनेंगे, या तो जर्नल या तो ब्रिगेडियर जनरल बनेंगे या फिर वो अपना जजेस बनेंगे रिटायर्ड, और दोनों ही नालायक हैं। मैं तो इनको नालायक ही मानता हूँ। तुम जिस इदारे के सरबराह बन रहे हो, क्या तुम तुम क्या तुम्हारे पास उसकी एक्सपर्टीज़ है? क्या तुम अपने आप को बेहतर मानते हो कि उसने जितने भी इदारों के सरबराह फ़ौजियों को और जजों को बनाया है, आप उनकी आप उनकी आप उनकी कारकर्दगी देख लें। कारकर्दगी के लिहाज से तो यूफोन अच्छा है यार, हैं ये जैज़ वाले अच्छे हैं जो बिज़नेस तो कर रहे हैं यहाँ पर बेहतर तरीके से, लेकिन हमें तमाम इदारों को डबोने के लिए ज़रूरी है कि उन पर जजेस लगा दिए जाएं, उन पर ब्रिगेडियर्स लगा दिए जाएं, उन पर जनरल लगा दिए जाएं। काम तो इनको आता नहीं। आप किस इदारे से आए हो और किस तरह दूसरे इदारे में आप आकर सेट हो सकते हो, मईशत का आपको क्या पता हो क्या पता होगा। तो खैर अब क्या होगा कि जी अब हुकूमत बनेगी, फिर वही इतने बड़े बड़े बड़ी बड़ी काबीना बनेगी सत्तानवे लोगों की, अट्ठानवे लोगों की, क्योंकि आपको रिश्वत तो देनी पड़ेगी। अच्छा, भुट्टो साहब जो बिलावल भुट्टो साहब वो कहते थे कि जी मैं अपने लोग अपनी काबीना में सत्रह लोगों पे रखूँगा, उससे मुझे तीन सौ अरब रुपए का फ़ायदा होगा। तो क्या अब जब ये मिलकर हुकूमत बनाएंगे तो वो अपने उस कहे पर पूरा उतरेंगे कि सत्रह लोगों की? ये तो कहेंगे जी पंद्रह वज़ीर मुझे दे दो, सत्रह उसको दे दो, अट्ठारह उसको दे दो। पहले भी ये होता रहा है, सत्तानवे अट्ठानवे लोगों की काबीना बना देते हैं और नालायक तरीन लोग होते हैं। ये जी मेरे लेफ़्ट पे जी मिलिट्री कॉलेज Jhelum है, ये अंग्रेज़ों ने बनाया था उन्नीस सौ छब्बीस में कि जो मिलिट्री के लोग थे ताकि उनके बच्चों को यहाँ पर तालीम हासिल दी जाए। ये अच्छा ये है उसमें Saraialamghi में, ये Jhelum में नहीं है। Jhelum कुछ अर्स कुछ देर के बाद दस पंद्रह मिनट के बाद Jhelum आएगा यहाँ पर।
तो हम गुजर रहे Saraialamghi से। Saraialamghi के बारे में बस इतना है कि Alamghir जो कि Aurangjeb था, उसने यहाँ पर स्टे किया था। उसने यहाँ यहाँ के यहाँ पर सराय बनवाई थी कि वो जीटी रोड की अहमियत को समझता था, वो दरिया के किनारे को समझता था, क्योंकि आगे Jhelum का किनारा है और दूसरी तरफ तीसरी तरफ से वहाँ से ये इलाका कश्मीर के करीब है। तो इसकी बड़ी बड़ी अहमियत थी इस इलाके की, स्ट्रेटेजिक मिलिट्री। तो इस वजह से यहाँ पर इसने ये सराय बनाई थी और इसी वजह से इसका नाम Saraialamghi है। तो जनाब तीन सौ अरब रुपया बिलावल साहब बचाने का कह रहे थे कि जब मेरी हुकूमत आएगी मैं सत्रह वज़ीर रखूँगा। तो अब ये तमाम के तमाम लोग, इन्हें पाकिस्तानी कौम से कोई हमदर्दी नहीं है, तमाम के तमाम लोग अपने लोगों को घुसेड़ेंगे जी कि काबीना में जाओ, सत्रह के बजाय ये सत्तानवे लोग लोगों की काबीना बनाएंगे। पहले भी शहबाज शरीफ साहब ने इतना ही किया है। तो अब वो तीन सौ अरब रुपये कैसे बचें बचेंगे, यानी तीन सौ अरब रुपये रिश्वत के तौर पर उस काबीना अरकान के लोगों के पास चले जाएंगे। तो आपको सोचना चाहिए कि किस तरह की चीज़ें हो रही हैं। काजी साहब ने तो खैर हशर ही कर दिया ना कि इस मुल्क का जो भी आता है नॉनसेंस होता है, वो नॉनसेंस होता है, वो सोचता नहीं है कि इसका क्या असर होगा। खैर चलते रहें जी, हम हम यहाँ पर Saraialamghi से गुज़र रहे हैं। Saraialamghi तकरीबन ये भी दरिया Jhelum के किनारे है, क्योंकि जो टोल प्लाजा Jhelum का आएगा वो भी Saraialamghi में ही है। एक साइड इसकी एक कुछ जो Jhelum का हिस्सा है दरिया Jhelum का, वो Saraialamghi की तरफ है, ईस्ट वाला, और वेस्ट वाला जो है वो आप ये समझ लें कि वो Jhelum में है। तो दूसरी तरफ देखें जी, चोरियां हो रही हैं वोटों की, बुलेट के बुलेट के ज़रिए लोगों की हमदर्दियाँ या लोगों से उनकी सीटें छीनी जा रही हैं। तो इस चोरी के माल में एम क्यू एम ने भी बहती गंगा में हाथ धोए, उन्होंने भी उस चोरी के माल को वसूल कर लिया। तो कहते हैं कि जी क्या करें हम, उनको भी ज़ाहिर चाहिए। तो उन्होंने कहा था जो उन्नीस सौ अठारह दो हज़ार अठारह में हमारे साथ ज़्यादती हुई थी, तो ये उसका बदला है, ये इलेक्शन नहीं है, ये बदला है। तो आप कुछ नहीं बदल रहे जी। हम पहुंच गए Jhelum टोल प्लाजा। यहाँ पर हम थोड़ी देर के लिए, Mcdonald है यहाँ पे, O P T P है। Mcdonald का हमने बायकाट किया हुआ है कि हम वहाँ से नहीं खाते आजकल। ज़ाहिर बात है आपको पता ही है कि फ़लस्तीन के लिए ये इसराइलियों को अपना फूड देता है फ्री में।
तो उसका मुतबादिल हमने O P T P देखा है, वन पोटैटो टू पोटैटो। तो यहाँ से हम कुछ खाना वाना खाएंगे, उसके बाद जो है निकलेंगे यहाँ से आगे की तरफ। प्लाज़ा में दाखिल हो रहे हैं और यहाँ पर हम इनकी जो फ़ीस है थर्टी रुपीज़, जो पूरे पाकिस्तान में यकसा ही है, वो अदा करेंगे टोल की फ़ीस। और फिर कुछ देर जो है यहाँ के रेस्ट एरिया में रेस्ट करेंगे। मैं हमेशा से इसी रेस्ट एरिया में रेस्ट करते हूँ, मुझे अच्छा लगता है रेस्ट एरिया। यहाँ पर आपको शॉपिंग के लिए भी कुछ ब्रांड्स मिल जाते हैं। लेदर लेदर खादी है यहाँ पर, इसके अलावा लेदर इन है, और फिर O P T P है, Mcdonald है, और ट्यूलिप जो है एक होटल है यहाँ पर। तो हम इसी तरफ जाएंगे और आप देखें इस एरिया को, कितना खूबसूरत एरिया है, ये रेस्ट एरिया है और अच्छा लगता है यहाँ बैठना कुछ देर। अगर आप आगे जाएंगे तो दरियाए Jhelum है। तो आप देखें इस इलाके को, मैंने इसकी अलहदा से फुटेज बनाई है। तो ये देखें जी एरिया को, कितना खूबसूरत एरिया है। यहाँ पर एक तरफ Mcdonald है, O P T P है, लेदर इन है, आगे जाएंगे तो खादी है और अच्छे ब्रांड्स हैं। अच्छा, ये से ऐसे खूबसूरत एरियाज़ मैंने कभी आ, कराची के सुपर हाईवे पे नहीं देखे। ये ट्यूलिप होटल है जी। और अब हम दाखिल हो रहे हैं यहाँ पर ईस्ट साइड से Jhelum के पुल पर। ये Jhelum का ब्रिज है, Jhelum का ब्रिज। पानी तो है इस दफ़ा, अब मुझे नहीं पता कि सिंध तास मुआहिदे के बाद Jhelum हमारा है या इंडिया का दरिया है। चनाब में तो पानी नहीं था, लेकिन अभी Jhelum में तो पानी दिखाई दे रहा है और ये बहुत अरसे बाद मैं देख रहा हूँ कि Jhelum दरिया में पानी मौजूद है। तो तकरीबन ये कोई एक किलोमीटर का या आठ सौ या नौ सौ मीटर का पुल तो होगा, बहुत बड़ा ब्रिज है ये। और हमारी ख्वाहिश है कि जी क्या कहते हैं, हम यहाँ से जाएंगे अपना KFC. हमने यहाँ पे खाना नहीं खाया है O P T P में, तो KFC जाने का इरादा कि वहाँ पर हम उसको देखें भी उस एरिया को, और अगर मूड हो खाने का तो थोड़ा बहुत खा भी लें वहाँ से। तो जनाब अब पी डी एम की ही हुकूमत बनेगी, तो पी डी एम की हुकूमत के पास बहुत कम चांसेस होते होंगे कि वो आवाम की खिदमत कर सके। वो उन्हीं की खिदमत करेगी जो उनको लेकर आ रहे हैं, उन्हीं के लिए ज़मीनें देगी, उन्हीं के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बजट पास करेगी और आवाम को मिलेगा झिंझना।
क्योंकि जब इस तरह की कंप्रोमाइज्ड हुकूमतें बनती हैं तो आवाम को पहले ही कुछ नहीं मिलता। आपका दिफाई बजट अगर अठारह सौ अरब रुपए है तो आपका तरक्याती बजट सिर्फ सात सौ अरब रुपए है। आप भूखे हैं लेकिन आपने गोलियां ख़रीदनी हैं, तो होना तो ये चाहिए कि अगर आप भूख से भूखे हैं, आपकी आवाम भूखी है, तो आपको गंदम ख़रीदें, लेकिन आप तब आप क्या तवज्जो मरकूज़ होती है कि मैं गोलियां ख़रीद लूँ, चाहे भूख से मर जाएं। लेकिन मेरा ख्याल है कि भूख से मरना बहुत तकलीफ़ देह होता है, उसको बर्दाश्त। ये है जनाब के एफ सी। यहाँ का ये बहुत बड़ा एरिया इसने कवर किया हुआ है और सुना है कि सबसे बड़ा के एफ सी तो लाहौर में, फिर कराची में है, फिर मीरपुर ख़ास में है और अब यहाँ पर भी यही है। तो मुझे तो बड़ा पसंद है, कभी कभार मैं आकर यहाँ रुकता हूँ, बच्चे यहाँ पे पार्क में खेलते रहते हैं और देखें, इंजॉय करें इसको कि आपको कैसा लग रहा है। बाकी हम अब यहाँ से अपना ब्लॉग ख़त्म करते हैं और हम कल जो है वो फिर जाएंगे कि यहाँ से Jhelum देखेंगे और उसके बाद दीना वगैरह, दीना, सुहावा, गुजर खान और पिंडी। तो ये चंद शहर बाकी हैं जो हमने अभी एक्सप्लोर करने हैं। आपको ये कैसा लगा मेरा ब्लॉग, मेरी बातें कैसी लगी, आप ज़रूर मुझे कमेंट्स में बताइएगा। यार लाइक भी कर लिया करो, सब्सक्राइब भी कर लिया करो, शेयर भी कर।